हलो फ्रेंड्स मैं रुची वर्मा आपका हमाया चनल में फिर से सौगत है आज मैं आपके साथ चीनी के बने मीठे पराठे की रेस्पी शेयर करेंगे ये बहुत ही सौधिस्ट होते हैं अगर बच्चे स्कूल जाते हैं तो चीनी से बने पराठे आप उनको टिफिन में दीज बच्चे बहुत ही चौँ से इन पराठों को खाते हैं चलिए देखते हैं इनको बनाने के लिए आाटे को पहले हम गूथ लेगे मेरा आटा गुतकर तयार है अब मैं चीनी के पराठा बनाने के लिए हमें जरूरी है चीनी देसी घी आप चाहें तो देसी घी की जगह रिफाइन या कड़वा तेल भी यूज़ कर सकते हैं कलन को देसी लिए हमें जोगा कँ तो थाज़ भी कि अनुमें थाजा गुछा बए्बाग 15 लिए से लूछा रिख मैं ङार प्लाएं वुशी है उन टेसी उम्हा है ज का साथ टूज़ को देसा जाई हैं आप इसी तरीके से पराठा बना कर रख दिजिए रेस पर मैंने अपना फ्राइपें चड़ा लिया है अब मैं अपने पराठों को इन पर सेखूंगी आप चाहें इसे देशी घी से बनाईए या रिफाइन या कड़वे तेल से मैं इसे घी से बना रही हूँ जिससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है इसे मीडियम आज में ही पकाईए आप इसी तरीके से अपने सभी पराठों को बना लीजिए हमारे पराठे बनकर तयार हैं आप इसे चाहें सादे खाईए या इसे दही के साथ मिखाईए यह बहुत ही टेस्टी होते हैं अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए कमेंट्स करिए सब्सक्राइब करिए बेल आइकन की बटन दबाना मत भूलिए जिससे आने वाले हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए okay friends, bye